दोस्तों गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? वास्तु शास्त्र में अगर जाते हैं तो कुछ चीज़ों को बहुत ज़्यादा panic बना दिया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल नॉर्थ ईस्ट का टॉयलेट, विशेष रूप से भवन के मध्य का स्थल, ब्रह्म स्थल, वहाँ का टॉयलेट। और एक और निकृष्ट दोष वास्तुशास्त्र का, South Facing Building, भवन, दुकान, कुछ भी रिहायशी चीज़, ये बड़ी निकृष्ट मानी गई है। देखिए, सबसे पहले तो मैं हमेशा मेरा सबमिशन रहता है, हमेशा मैं गाइड करता हूँ, हमेशा मैं लोगों को बल देता हूँ कि कभी भी panic में नहीं जाएं, क्योंकि मैं मानता हूँ और मैं गलत नहीं मैं समझता इस चीज़ को कि जो व्यक्ति का जो भाग्य बनता है ना, वो एक चीज़ से नहीं बनता, बहुत सारी इससे क्यूमुलेटिव इफेक्ट, ये मिल गया, ये मिल गया, ये मिल गया, ये मिल गया, तब जाके भाग बनता है व्यक्ति का। माना कि वास्तुशास्त्र को लें अगर, तो जैसे और बहुत सारी चीज़ें हैं, उसका कर्म है, उसका पुरुषार्थ है, उसका प्रारब्ध है, उसका एनवायरनमेंट है, उस, उसके फैमिली मेम्बर्स हैं, उसके घर का जानवर है, और उसमें फिर आपकी पूजा है, उसमें अपना पाठ है, फिर उसमें फिर वास्तु जाके कि वास्तु घर का निवास कैसा है, क्या है, तब जाके क्यूमुलेटिव इफेक्ट से तब जाके बनता है आदमी का डेस्टिनी, भाग्य। तब कह सकता है आदमी कि मैं भाग्यशाली हूँ या दुर्भाग्यशाली हूँ। एक चीज़ को मैं कभी प्रमोट नहीं करता कि साउथ फेसिंग मकान है तो नुकसान देगा ही देगा। मैं बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल कोट कर सकता हूँ जो साउथ फेसिंग भवन में रह रहे हैं या साउथ फेसिंग जिनके शॉप्स हैं, बहुत फ्लोरिश कर रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा फ्लोरिश कर रहे हैं। तो फिर क्यों panic में जाना? मगर देखिए, मैं ये भी नहीं कहूँगा कि नहीं है वास्तुशास्त्र, है ना। Adhipatya के जो सिद्धांत हैं हमारे, आज से नहीं है, अनादिकाल से हैं, और ये आ, कहीं ना कहीं सत्यता ज़रूर है। दो परसेंट है, दस परसेंट है, बीस परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है, जितनी परसेंटेज है कुछ ना कुछ सारसत है ज़रूर। देखिए, मैं इसको इस तरह समझिए, बड़ा सरलता से आपकी आ, समझ में आ जाएगा ये। जैसे मान लीजिए कोई आ, रोगी है कोई, है ना, तीन रोगी हैं मान लीजिए, तीनों को एक सी बीमारी है, तीनों को एक ही डॉक्टर, एक ही अच्छा फिजिशियन, एक्सपर्ट ट्रीटमेंट दे रहा है, एक ही सा सेम ट्रीटमेंट, बिल्कुल पैरेलल ट्रीटमेंट, एक सी मेडिकेशन है, एक सी ड्रिप्स है, एक सा इंजेक्शन है, सारे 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 जितनी चीज़ें सब एक सी हैं। <clears throat> और पता चला कि डिजीज़ एक है, डॉक्टर एक है, मेडिसिन तीनों को एक दे रहे हैं, आदमी तीन डिफरेंट हैं। तो क्या होता है, एनाटॉमी किसी को एक्सेप्ट कर रहा है, किसी को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। तो मेडिसिन का पता चला कि किसी को रिएक्शन हो गया एक पेशेंट को, एक पेशेंट ठीक हो गया और तीसरे पेशेंट को कुछ भी नहीं हुआ, इनएफेक्टिव। तो एक मेडिसिन, एक डॉक्टर, एक डिजीज कायदे में तीनों को लगनी चाहिए थी ना। तो एनाटॉमी वेरी करता है, तो इसी तरीके से वास्तुशास्त्र भी वेरी करता है person to person. ये इंपॉर्टेंट चीज़, इसको माइंड में रखें, इसको लेके आगे बढ़ेंगे तो फिर panic में नहीं जाएंगे। मान लेते हैं कि साउथ फेसिंग मकान का थोड़ा सा भ्रम है, थोड़ा सा भय है, उसको दूर कर देते हैं। तो इसको, इसके बहुत सारे निदान हैं। अगर मान लीजिए कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है तो तो फिर सरल है, वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंगली आप कंस्ट्रक्शन करवाइए। और अगर कंस्ट्रक्शन हो गया है तो फिर बहुत सारे उसके और भी तरीके हैं। तो वास्तु दोष के पूजन हैं, वास्तु दोष के बहुत सारे उपकरण हैं, वास्तु शास्त्र में बहुत सारे ऐसे निदान हैं <clears throat> जो फेंगशुई के गजेट्स हैं, उनके अकॉर्डिंगली रेटिफाई किए जाते हैं वास्तु दोष। अलग अलग चीज़ें, अलग अलग उपाय, अलग अलग तरीके, अलग अलग देश, अलग अलग मान्यताएं, जैसे जिसको माने, जितना माने। वास्तुशास्त्र के जो जो मेन मुख्य नियम जो है, जो सामान्य से नियम है, मगर फिर मैं वही कहूँगा कि सामान्य नियम मेरी जो अपनी मान्यता है कि ये निश्चित नहीं है कि साउथ फेसिंग मकान भवन किसी व्यक्ति विशेष के लिए अगर हानिकारक है तो वो दूसरे तीसरे चौथे के लिए भी हानिकारक होगा। इस चीज़ के मैं बिल्कुल अगेंस्ट हूँ। मगर जो जनरल रूल्स हैं वो मैं बता देता हूँ कि अगर कंस्ट्रक्शन नहीं हुआ है आपका तो वास्तुशास्त्र के अकॉर्डिंगली अगर आप कंस्ट्रक्शन करा रहे हैं और अगर फिर डिटेल्स में जाना है तो फिर आर्किटेक्ट पे जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद में स्ट्रक्चरल इंजीनियर के पास जाना पड़ेगा, उसका स्ट्रक्चर डिज़ाइन करेगा, फिर बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे फैक्टर्स। तो साउथ फेसिंग मकान यहाँ की, यानी कि आपके साउथ डायरेक्शन में अगर रोड जा रही है तो फिर उसको कैसे उसको दूर किया जा सकता है भवन के निर्माण से। देखिए बड़े मोटे मोटा एक एक रफली मैं आइडिया दे देता हूँ, मैं सैकड़ों चित्र दे सकता हूँ आपको, इसके लेआउट दे सकता हूँ। मैं कंप्यूटर का आदमी हूँ तो मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं है, तो दो तीन चार मैं आपको दे देता हूँ, इसमें आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर आपको कंस्ट्रक्शन करा रहा कराना है अपना, करवाने जा रहे हैं आप, तो अपने आर्किटेक्ट से आप उसको बता दें अपना, क्योंकि मैं सबसे अच्छा वास्तु उसको मानता हूँ जो भवन, जो भूस्वामी है, जो भवन स्वामी है, जो उसमें रिहाइश करेगा, है ना, उसकी मानसिकता क्या है, उसको स्वांत सुखाय होना चाहिए। आर्किटेक्ट को नहीं रहना वहाँ पे, या मैसन को नहीं वहाँ पे रहना, वहाँ पे रहना तो भवन स्वामी को है ना। तो सबसे अच्छा वास्तु तो जो वो है जो व्यक्ति को भाए, जो वहाँ रह रहा है उसको भाए, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। मगर फिर भी मोटे मोटे से नियम, जैसे एक फॉर एग्जांपल मैं एक लेआउट का बता देता हूँ आपको, इसका डायग्राम भी दे दूंगा कि वेस्टर्न साइड में जो आप करेंगे, वेस्ट डायरेक्शन में नॉर्थ से चलेंगे साउथ की तरफ अगर आप, तो वेस्टर्न साइड में आपके बेड यानी कि नॉर्थ वेस्ट में और साउथ वेस्ट में आप बेडरूम बना सकते हैं। इन दोनों के बीच में आप अगर मान लीजिए आप अटैच डब्ल्यू सी रख रहे हैं, अटैच टॉयलेट रख रहे हैं, बाथ रख रहे हैं, तो अगर एक दे रहे हैं तो दोनों को कॉमन बेडरूम में कर सकते हैं बीच में, और अगर कॉमन नहीं है तो दो अटैच टॉयलेट आप बना सकते हैं, एक एक बेडरूम के साथ में, दूसरा दूसरे बेडरूम के साथ में। ये आपका वेस्टर्न डायरेक्शन का हो गया।
नॉर्थ डायरेक्शन में बोरवेल लगा सकते हैं आप, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आप पूजा का कमरा दे सकते हैं। आपका डाइनिंग है, आपका हॉल है, आपका ड्राइंग है, आपका ड्राइंग रूम है, ये आप सेंटर प्लेस से with respect to centre building के आपके भवन के जो प्लिंथ एरिया, कवर्ड एरिया, उससे लेके जितना नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आप बढ़ेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। किचन अगर आप बनवा रहे हैं तो आप ईस्ट साउथ ईस्ट डायरेक्शन में सबसे अच्छा किचन का है। मगर इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ जो स्लैब है, जहाँ पे आप हॉट प्लेट रखेंगे, जहाँ पे आप बर्नर रखेंगे, जहाँ पे आप गैस रखेंगे, वो ऐसा पॉइंट हो कि जो बनाने वाला है घर का, घर का सदस्य, जो लेडी, जो भी महिला, उसका फेस ईस्ट डायरेक्शन में होना चाहिए। ये बेस्ट कॉम्बिनेशन सिद्ध होगा व्यक्ति के लिए। गेट अगर लगा रहे हैं तो जो साउथ का सबसे अच्छा होता है, साउथ डायरेक्शन में लगा रहे हैं अगर आप, तो जो गेट है वो आप अगर गेट लगा रहे हैं तो जो आपका साउथ ईस्ट का जो कॉर्नर आएगा उस कॉर्नर में लगाएं आप। और अगर दूसरा विकल्प देख रहे हैं तो फिर आप सेंटर में भी लगा सकते हैं आप साउथ के। इससे आपका वास्तु दोष का परफेक्ट निदान हो जाएगा। ये जो लेआउट बता रहा हूँ मैं। और जो हम तो देखिए भैया टोने टोटके वाले आदमी हैं, है ना, सुदामा के तंदुल वाले आदमी हैं, हम इतने महंगे गजेट्स कहाँ खरीद सकते हैं। और अगर गजेट्स गजेट खरीद रहे हैं आप तो हम जो मैं रिकमेंड करता हूँ साउथ फेसिंग मकान के लिए, साउथ फेसिंग डोर जिसका हो, उसके साउथ डायरेक्शन में या वेस्टर्न डायरेक्शन में या साउथ वेस्ट डायरेक्शन में एक बड़ा सा कछुआ रख दीजिए। छोटा कछुआ नहीं चलेगा, बड़ा, जितना हैवी कछुआ रखेंगे उतना लाभदायक होगा। और जो कछुए का मुंह है वो कछुए का मुंह नॉर्थ डायरेक्शन की ओर या नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन की ओर होना चाहिए। ये सबसे अच्छा निदान है आपके फेंगशुई गैजेट्स में। दूसरा, फेंगशुई के लिए हम फिश एक्वेरियम रखवाते हैं, तो जो आपका हॉल है, जो आपका डाइनिंग है, जो आपका ड्राइंग रूम बना रहे हैं आप, जो आपका नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आ रहा है, उसमें आप ऐसा रखिए कि वो आपका नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में फिश एक्वेरियम रहे। तो इससे आपका जो वास्तु दोष है इससे रेटिफाई हो जाएगा, साउथ जो दोष है। और जो मैं सबसे अच्छा जो मैं उपक्रम मानता हूँ, सरल सा सुगम सा, दो पूजा के उपाय, क्योंकि मैं हर चीज़ को पूजा पाठ से जोड़ता हूँ, तो आप भी इसको करें। आप भगवान को मानते हैं या नहीं मानते हैं वो आपकी अपनी मर्जी, मगर ये अगर आप करते हैं तो इस पर्टिकुलर दोष के लिए बेस्ट रेमेडी सिद्ध होगी आपके लिए। साउथ का जो डोर है आपका, वहाँ पे गणपति जी की कोई मूर्ति हो, कोई फोटो हो, कोई उनका बस्ट हो, कोई कोई उनकी आइडल हो, कुछ भी हो जो आप ले लीजिए, उनकी सूंड उनके दाईं साइड की ओर मुड़ी होनी चाहिए। और आप ये ऐसे टांग दीजिए अंदर की तरफ कि उनका मुंह भवन के अंदर की तरफ रहे। ये बेस्ट, क्योंकि विघ्न विनाशक गणपति जी का जो फेस है वो भवन के अंदर की तरफ होना चाहिए, उनकी दृष्टि घर के अंदर की तरफ होनी चाहिए। तो जितने भी विघ्न हैं, जितने भी दोष हैं वो सारे के सारे ऑटोमेटिकली रेटिफाई हो जाते हैं। ये बेस्ट डायरेक्शन गणेश जी की स्थापना की। बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि वो गणपति जी को, भगवान जी को और देवी देवताओं को घर के बाहर बिठा देते हैं। जैसे कोई वो जैसे दरबान होता है ना, लठिया हाथ में पकड़ा के बिठा दिया। मेरे भाई भगवान है, उनको आप धूप में बिठा लें, बेचारे धूप में बैठे हुए हैं, पानी में भी झेल रहे हैं, गर्मी भी झेल रहे हैं, सर्दी भी झेल रहे हैं, वो दरबान थोड़ी है कोई, वो बाहर थोड़ी बैठेंगे वो। वैसे भी थोड़ा लॉजिकली सोचिए, उनको बिठाना है तो अंदर बिठाइए घर को, घर के अंदर की तरफ दृष्टि उनकी हो, बेस्ट ये वाला उपाय। और गणपति जी के ठीक सामने लक्ष्मी स्वरूप कोई विग्रह हो, लक्ष्मी जी का यंत्र हो, लक्ष्मी जी का कोई चित्र हो, जो भी रख सकते हैं, श्री यंत्र लगा लीजिए, वो और भी सुंदर हो जाएगा। दोनों की दृष्टि भवन के मध्य में पड़नी चाहिए, दोनों की दृष्टि वन टू वन लाइजन होना चाहिए, एक दूसरे को देखते रहना चाहिए। वो वास्तु दोष का सबसे बड़ा रेटिफिकेशन है, सबसे बढ़िया निदान है, सबसे बढ़िया उपाय है। ये साउथ फेसिंग के लिए नहीं, अगर किसी भी भवन में आपको लग रहा है कि कोई वास्तु दोष है तो इससे आपका निदान हो जाएगा। दूसरा एक और सरल सा उपाय बताता हूँ आपको। एक सिक्का ले लीजिए, अगर चांदी का सिक्का जैसे पूजा वाले सिक्के होते हैं ना, वो अगर लेते हैं तो और भी अच्छा है, और अगर वो नहीं है तो कोई भी सिक्का ले लीजिए आप, जो आपको लगे, मगर किसी मृत आत्मा का सिक्का मत लीजिएगा। मैं मैंने एक दिया भी था कि आप सिक्के को, जो मृत आत्माओं वाले सिक्के होते हैं तो आप भूत की पूजा कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। सिक्का ले लीजिए आप, उसमें ऊपर साबुत पूजा वाली सुपारी होती है ना, वो उसके ऊपर रख दीजिए, उसको किसी एडेसिव से उसको स्टिक कर दीजिए, चिपक जाएगी वो। और अगर एडेसिव से नहीं करते हैं तो उसको कलावे से, लाल रंग के धागे से आप बांध दीजिए, लपेट दीजिए चारों तरफ से, तो वो एक इंटैक्ट हो जाएगा उसमें सिक्के के ऊपर सुपारी। ये एक गणपति स्वरूप विग्रह बन जाएगा आपको। इसका एक बाउल ले लीजिए, उसमें थोड़े से चावल भर लीजिए, चावल के ऊपर इसको स्थापित कर दीजिए और इस बाउल को कहीं नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में या जहां आपका पूजा घर है वहां पे आप स्थापित कर दीजिए। जो आपका दोष है साउथ फेसिंग भवन का, वो आपका इससे रेटिफाई हो जाएगा। और ये विग्रह वैसे भी अगर आप रख लेते हैं, जैसे मैं मैं बताता हूँ आपको, जैसे ये विषय से हट गई बात, जैसे ट्रायंगुलर मकान मैंने देखे बहुत सारे कि एक तरफ कोना था, तो मैंने हर कोने में, तिमंजिला मकान था उनका, दिल्ली की बात बता रहा हूँ, तो मैंने तीनों फ्लोर में जो कॉर्नर था तीनों का, वहाँ पे मैंने ये विग्रह रखवा दिया गणपति जी का। मैंने कुछ मत करो आप, चावल के बाउल तीनों आप कोनों में रख दीजिए, तिकोने कॉर्नर है आपके। तो वास्तव में ट्रिमेंडस रिजल्ट्स मिलने शुरू हो गए उनको।
तो ये चीज़ें छोटी छोटी सी अगर अपनाते हैं आप तो आपको जो वास्तु दोष से संबंधित जो आप निदान तलाश कर रहे हैं, मैं समझता हूँ आपके लिए ये बहुत अच्छा उपक्रम सिद्ध होगा। दोस्तों, मैं ये देता रहूँगा आपको, और मैं बार बार कहता हूँ कि देखिए, मैं कभी भी किसी को मिसगाइड करने की सलाह नहीं दूंगा, कभी भी ये सलाह नहीं दूंगा कि panic पहले क्रिएट करे और फिर panic क्रिएट करने के बाद में कमर्शियली एक्सप्लॉइट करे। इससे बचें दोस्तों। बस दोस्तों, अच्छा लगता है गोपाल राजू का तो प्लीज़ गोपाल राजू को यूट्यूब में सब्सक्राइब करें, लाइक करें, फॉरवर्ड करें। बस यही रिक्वेस्ट है मेरी, बस मैं और क्या आपसे एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। और आपकी दुआएं, आपका प्यार, और मुझे आप सब्जेक्ट बताएं, मुझे विषय बताएं। 28 29 मेथड्स मैं फॉलो करता हूँ, तो मैं प्रयास करूँगा कि अच्छे से अच्छा, और वो चीज़ें जो अछूती हैं, जो नहीं आई हैं, क्योंकि मैं वही चीज़ें देता हूँ जो मैंने लिखी हैं, जिन पे मैंने बुक्स लिखी हैं, या जिन पे मेरे आर्टिकल्स मेरे वायरल हुए हैं, बहुत सारे, बहुत सारे कितने कॉपीड हो रहे हैं मैं देखता हूँ, जगह जगह जा रहे हैं, मैं बड़ा खुश होता हूँ देख के, है ना। या मेरा अपना पर्सनल, या जो शाश्वत ग्रंथों से चीज़ें ली गई हैं, टेक्स्ट बुक से जो चीज़ें ली गई हैं, है ना, वो मैं देता हूँ। Thank you दोस्तों, thank you, thanks for hearing Gopal Raju.